रक्षा उत्पाद में आत्म निर्भरता लाने के लिए मेक इन इंडिया को बल देना बहुत आविश्यक है और पिछले तीन वर्षों में बहुत सारे क्षेत्रों में बारत में इस दिशा में कदम उठाए गए और रक्षा उत्पात के लिए मेक इन इंडिया को बल देना और आत्मनिर्बरता लाना इस दिशा में एक अदम है वेपन्स की लिस्ट को नोटिफाई किया जाएगा प्रैटफर्म्स की लिस्ट को नोटिफाई किया जाएगा और उन पर बैन लगाया जाएगा इंपोर्ट के लिए हर साल इसके लिए अलगलग टाइम लाइन्स आती जाएंगी ताकि वर्ष प्रति वर्ष भारत में हत्यारों का उत्पादन यहीं पर हो और हम विदेशों पर कम निर्भर रहें उस दिशा में एक कदम है जो पुर्जे भी हमें इंपोर्ट करने पड़ते हैं उसमें भी कमी लाने के लिए उनकी मैनफैक्ट्रिंग यहीं पर हो भारतिय कंपनियों में उनका निर्मान हो यहीं पर भारत में हो और यहीं ने इसके लिए सेपरेट बजट का प्रावधान भी किया जाएगा जो टिमेस्टिक कैपिल प्रिक्यूर्मेंट है उसके लिए और इससे हमारे डिफेंस इंपोर्ट बिल में भी एक भारी कटोती होगी लेकिन जिसका सीधा लाब भारत में बनाने वाली उनकंपनियों को मिलेगा जो हिंदोस्तान के सेन्या की एक अपूर्ती करेंगी और इसी दिशा में अटॉनमी लाने के लिए और ज़्यादा जवाब देए अकाउंटेबिल्टी ताय करने के लिए और कामकाज में एफिशेंसी लाने के लिए ओर्डिनेंस संप्लाइज जो हैं जो हमारी कॉर्परेशन हैं जो हमारे ओर्डिनेंस फेक्टरीज हैं उनका कॉर्परेटाइजेशन यानि के निगमी करन करने की हम बात कर रहे हैं और निगमी करन और नीजी करन में बहुत अंतर हैं ओर्डिनेंस फेक्टरी बोड का निगमी करन होगा ताकि उनके काम काजम और सुधार हो, बहतर पुड़क्ट बन सकें, सेना को और अच्छे हत्यार मिल सकें, दुनिया वर के देशों पर हमारी निर्भरता कम हो, हिंदोस्तान के अंदर और रोजगार पैदा हो सकें, कमपनियों को लिस्टिंग कराकर उनकी भी ख्षमता बढ़ है, इसलिए और्डिनेंस फेक्टरी बोर्ड का निगमी करन किया जाएगा, और दूसरा रिफॉर्म्स, जहां FDI लिमिट है, डिफेंस मेनफेक्टरिंग के ख्षेतर में, वो स्वचालित प्रत्यक्ष विदेशी निवेश के लिए 49 प्रतिशत से बढ़ा कर, 74 प्रतिशत कर दी जाएगी, यानि के, आटमेटिक डिफेंस रूट, आटमेटिक, FDI का जो रूट है, उसके लिए 49 परसेंट से 74 परसेंट उसको कर दिया जाएगा, लिमिट को, और टाइम बाउन डिफेंस प्रकुर्मेंट प्रोसेस हमारा हो, इसके लिए तवरित फैंसले लेने का भी क काम किया जाएगा, अनुबंद प्रबंधन के लिए प्रोजेक्ट मैनेजमेंट उनेट का गठन किया जाएगा, और जो GSQRs हैं, वेपन्स और प्लाटफॉर्म्स की, उसको भी व्यवारिक बनाने का काम किया जाएगा, और जो हमारे प्रशिक्षन की प्रकृरियां हैं, ज उसका जिरुनो धार भी किया जाएगा, ताकि उसमें कम समय लगे, और जल्दी प्रिक्योर्मेंट करने का, ताकि टेस्टिंग समय पर हो जाए, ट्राइल्स हो जाए, और हम समय पर उसम का ओर्डर कर सके.